Hello and welcome. In this video we are going to cover about river Beas. Last की दो वीडियोस में हमने रिवर सतलुज, रिवर चिनाब और रिवर रावी को ऑलरेडी कवर कर लिया है। इस वीडियो का मैक्सिमम बेनिफिट लेने के लिए अपने साथ मैप रखें। देखिए, मैप रखने से होगा तो ये कि आप एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे और जितना ज़्यादा आपका एफर्ट होंगे उतना लंबे समय तक आपको चीज़ें याद रहती हैं। तो जो भी ज्योग्राफिकल आप ज्योग्राफी स्टडी करते हैं तो अपने साथ मैप से पढ़ेंगे तो आपको लंबे समय तक याद भी रहेंगी और अच्छे से समझ भी आएगी करंटली। तो अपने साथ मैप रख के ज़रूर कोशिश करें एक बार कि रिवर की tributaries, hydro electric power projects को भी रिवर से लोकेट करेंगे। मैं इस वीडियो में लोकेट करवाऊंगा, लेकिन आपने अपने साथ मैप ज़रूर रखना फिर भी। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रिवर का इंट्रोडक्शन। देखिए, रिवर की इंट्रोडक्शन से मेरा मतलब है कि इस रिवर को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, तो इसके नाम देखेंगे मेनली हम इसमें, जो ये इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है इसमें। उसके बाद रिवर के सोर्स और कोर्स देंगे। सोर्स का मतलब तो ये हो गया कि रिवर जहाँ से ओरिजिनेट हो रही है वो हो गया इसका सोर्स, मतलब इस केस में ब्यास के केस में वो है ब्यास कुंड। उसके बाद इसका कोर्स, कोर्स मतलब कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट से फ्लो करेगी। देखिए, कुल्लू से स्टार्ट करती है अपनी जर्नी और कांगड़ा तक जाती है, मतलब रोहतांग पास से स्टार्टिंग होकर के मीरथल घाट में ये कांगड़ा को छोड़ करके पंजाब में एंटर कर जाती है। तो इसकी ट्रिब्यूटरीज देखेंगे। उसके बाद हम ट्रिब्यूटरीज़ के बारे में बात करूं तो ट्रिब्यूटरी से ना क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं, मेनली क्वेश्चन ना ट्रिब्यूटरी से पूछे जाते हैं। जो भी आपके वन डे एग्जाम्स हुए वहाँ पे तो ट्रिब्यूटरी से क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स, यहाँ से भी क्वेश्चन बनने के चांसेस है कि बताइए कि कौन सा हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स कौन सी रिवर के साथ में है, या फिर अगर और डीप पूछना हो तो उसकी कैपेसिटी पूछ सकते हैं। ठीक है जी। उसके बाद हम देखेंगे इसका रोल एग्रीकल्चर में। देखिए, एग्रीकल्चर में भी इसका रोल है, वो भी देखेंगे। उसके बाद इकोसिस्टम और बायोडाइवर्सिटीज़ को किस तरह से कंट्रीब्यूट कर रहा है, मतलब इस केस में ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क में ये रिवर जो है मेनली इकोसिस्टम और बायोडाइवर्सिटी को कंट्रीब्यूट करती है। उसके बाद इसका इम्पैक्ट देखेंगे हम। इम्पैक्ट मतलब इस रिवर पे हमारा मतलब एंथ्रोपोजेनिक ह्यूमन के द्वारा क्या इम्पैक्ट इस रिवर पे डाला जा रहा है, उसको कवर करेंगे। फिर फाइनली कंक्लूजन कर देंगे। तो चलिए इस रिवर की जर्नी को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने जैसे कि आपको बताया, ये रिवर ओरिजिनेट होती है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के यहाँ पे ना, यहाँ पे एक पास है, आपने सुना होगा, फेमस पास है, जिसको कहते हैं हम रोहतांग पास। रोहतांग पास। अब रोहतांग पास से इस तरफ देखिए, ये है आपका एक ब्यास कुंड। इस रिवर का जहाँ से ये रिवर ओरिजिनेट होती है, ये है आपका ब्यास कुंड। अब ब्यास कुंड से ये रिवर जो है, एक स्ट्रीम इसकी ये आ गई ब्यास कुंड से। अब देखिए यहाँ पे ये जो प्लेस है ये, और एक स्ट्रीम आ रही है इस तरफ से, ये आपस में मिल रही है इस पॉइंट पे जहाँ पे मैं ये मार्क कर रहा हूँ। इसको कहते हैं हम पलचन। पलचन विलेज है ये एक्चुअल में, पलचन। यहाँ पे आके दोनों स्ट्रीम आपस में मिल रही है और इससे आगे जो हमारे पास रिवर बन के आ रही है उसका नाम है हमारे पास रिवर ब्यास। और ये मैंने वी से जो मार्क किया ये है वशिष्ठ। यहाँ पे हमारे पास सल्फर स्प्रिंग्स है इस एरिया में ना, ब्यास के। और ब्यास के कौन से बैंक पे, अगर ब्यास मतलब इस तरफ को मूव कर रही है ना जी, तो ये कौन सी साइड को है, इसके लेफ्ट बैंक पे ही। उसके बाद देखिए पहली ट्रिब्यूटरी जो इसमें आकर के मिल रही है रिवर में, वो ये वाली है, दिस वन फर्स्ट। सेकंड ये है यहाँ पे जो फर्स्ट ट्रिब्यूटरी इसमें मिल के आ रही है, मैंने हर ट्रिब्यूटरी को यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। जैसे पहली जो है इसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया तो ये है मनालसू, ठीक है जी। ये आपके पास आ गई पहली जो है, ये इसका नाम है मनालसू। दूसरी है जगत सुख, इसका नाम क्या है, जगत सुख, जगत सुख। ये मनालसू, मनालसू और जगत सुख, ये दो ट्रिब्यूटरीज रिवर में आके मिल रही है। एक तो इसके कौन से बैंक से मिल रही है, राइट बैंक से, ये मनालसू राइट बैंक है और जगत सुख जो है वो लेफ्ट बैंक है। उसके बाद ये रिवर जो है ये मनाली है आपका, ये जो मैं सर्कल कर रहा हूँ ये मनाली है। अब मनाली से नीचे बहती हुई ये आपका कुल्लू, ये कुल्लू में पहुंचती है रिवर। अब देखिए कुल्लू में से एक स्ट्रीम यहाँ से आके मिल रही है, ये, ये वाली स्ट्रीम, इसका नाम है सरवरी, सरवरी। अब देखिए जो इसकी मेन और सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है रिवर ब्यास की, वो निकल रही है आपकी ये वाली, दिस, जिसको कि ये वाली रिवर है ना, दिस वन। अब इस रिवर का नाम है रिवर पार्वती। रिवर पार्वती जो है वो ब्यास की सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदियों में से एक है। रिवर पार्वती में भी देखा जाए तो दो नाले इसमें मिल रहे हैं, एक ये वाला जिसको मैं एक नंबर मार्क कर रहा हूँ, एक ये दो नंबर। जो एक नंबर है इसका नाम है तोंस, तोश।
और जो दूसरा है ये आपका मलाना, मलाना। और ये जो है ना, ये जो है ब्लू कलर की, यहाँ पे मलाना विलेज भी आपकी। अब देखिए ये रिवर इस तरफ को फ्लो कर रही है, नीचे को, इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है। यहाँ पे हमारे पास एक बहुत ही फेमस प्लेस है, मणिकरण। मणि, मणिकरण यहाँ पे है, मणिकरण, ये जो सर्कल कर रहा हूँ ये मणिकरण है। अब देखिए ये रिवर पार्वती रिवर जो है वो मणिकरण से होती हुई दो ट्रिब्यूटरीज इसमें मिल रही है। एक तो आपकी तोस और दूसरी कौन सी है, मलाना खड्ड। दोनों नाले हैं, नाले इसमें आके मिल रहे हैं और ये खुद जा कर के रिवर ब्यास में इस पॉइंट कुल्लू से नीचे इस पॉइंट पे मिल रही है। और इस पॉइंट का नाम है भुंतर, जहाँ पे हवाई अड्डा भी है, भुंतर है ये, भुंतर। भुंतर में ये रिवर जो है रिवर ब्यास में आकर मिल रही है। उसके थोड़ा सा नीचे आएंगे अगर तो हमारे पास देखिए यहाँ पे ना एक रिवर ये भी आ रही है, इसका नाम है हरला। हरला, हरला, हरला भी आकर के लेफ्ट बैंक है इसकी, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हरला, वो भी आकर के रिवर ब्यास में मिल रही है। और जिस इलाके में मिल रही है ये आपका बजौरा का एरिया है, कुल्लू का बजौरा। अब बजौरा से देखिए ये पैरेलल ना, ये मंडी, इस तरफ को मंडी है, इस तरफ को कुल्लू है। अब मंडी और कुल्लू के हल्का सा बॉर्डर पे ही फ्लो कर रही है अब रिवर, कभी मंडी में एंटर कर रही है, अब तो मंडी मैक्सिमम मंडी में ही फ्लो कर रही है। उसके बाद देखा जाए तो नीचे जा कर के यहाँ पे ये जो एरिया है ना, यहाँ से एक और, अ, ट्रिब्यूटरी आ रही है इसकी, इसका नाम है सैंज। क्या नाम है इसका? सैंज। अब सैंज के बारे में कहा जाता है कि ये बहुत लार्ज, फेयरली लार्ज ट्रिब्यूटरी है, बहुत ही लंबी और लार्ज ट्रिब्यूटरी है। यहाँ पे ना एक पीक है, इस पीक का नाम है हमारे पास इस बॉर्डर पे, यहाँ को अगर थोड़ा सा मैं जूम आउट करूँ तो ये देखिए ये आपका स्पीति का एरिया है। स्पीति और कुल्लू के बॉर्डर से ना यहाँ पर एक सुपाकुन्नी करके पीक है, सुपाकुन्नी करके पीक है, वहाँ उस पीक से ये जो है सैंज रिवर आपकी ओरिजिनेट हो रही है। अब सैंज रिवर इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है और फ्लो करने के बाद ये रिवर में जा कर के फाइनली मिलती है। लेकिन सैंज रिवर जब रिवर्स ब्यास में मिलती है ना जी, उससे पहले थोड़ा सा पहले सैंज में भी एक रिवर आके मिलती है और ये रिवर है आपकी तीर्थन। तीर्थन तीर्थन। अब आपकी तीर्थन जो है, ये जो पॉइंट मार्क कर रहा हूँ, ये है आपका बंजार का एरिया, बंजार कुल्लू के बंजार साइड से आती है। और ये आपकी सैंज आ गया। और जहाँ पे मिल रही है ना ये जी दोनों आपस में, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। जैसे ये प्लेस ना जी, जहाँ पर के सैंज जो है वो रिवर में आकर मिल रही है, इसमें रिवर ब्यास में, उससे हल्का सा पीछे सैंज में भी एक रिवर आके मिल रही है, जिसको मैंने बताया आपको कि जो तीर्थन है वो सैंज में जाके पहले मिलती है और फिर फाइनली जो सैंज है वो जाके मिलती है आपकी आपकी ब्यास से। तो मतलब सैंज जो है वो फाइनली ब्यास में आकर मिल रही है। और जिस पॉइंट पे मिल रही है ये है आपका लारजी, ये आपका लारजी। अब देखिए लारजी से ये रिवर फिर से मंडी की तरफ एंटर कर रही है। अब देखिए पहले तो ना ये किस तरह से फ्लो कर रही है, ऐसे वर्टिकल है, नीचे की तरफ ऐसे फ्लो कर रही है। तो जो वैली ये बनाएगी, मतलब जिस घाटी का ये निर्माण करेगी, वो घाटी क्या होगी, ट्रांसवर्स वैली। तो आपकी कुल्लू की वैली जो है वो क्या है, ट्रांसवर्स है, इस तरह से नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ, इस तरह से। तो कौन सी हुई है वैली, ट्रांसवर्स वैली। बाकी वैली जैसे चंबा की है तो वो इस तरह से है, लॉन्गिट्यूडनल है। वैसे ही आपकी यहाँ से ये सतलुज की वैली, ये भी किस तरह की है, लॉन्गिट्यूडनल वैली है, ईस्ट टू वेस्ट या फिर वेस्ट टू ईस्ट, इस तरह से वैली जो होती है उनको लॉन्गिट्यूडनल कहते हैं, और जो ऊपर से नीचे की तरफ को आती है उनको कहते हैं ट्रांसवर्स। तो कुल्लू कौन सी वैली हुई, ट्रांसवर्स वैली। ठीक है, चलिए अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं हम। अभी हम पहुँचे कहाँ पे, लारजी में। अब लारजी में ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू को छोड़ करके मतलब मंडी की तरफ एंटर कर रही है। ये देखिए ये मंडी का एरिया आ गया ना, मंडी में ये यहाँ पे ऑट है, ये ये प्लेस जो जो ये मार्क कर रहा हूँ मैं, इस प्लेस का नाम है, इस प्लेस का नाम है ऑट। ये आपकी ऑट है, ये ऑट। ऑट से ये फिर आपका देखिए ऑट से ना स्लाइटली अब ये वेस्ट की तरफ फ्लो करना स्टार्ट करेगी, नॉर्थ वेस्ट की तरफ फ्लो करना स्टार्ट करेगी, मतलब इस तरह को फ्लो करना स्टार्ट कर रही है। उसके बाद ये नदी बहती हुई पहुंचती है आपकी इस पॉइंट पे, ये आपका पंडो है, पंडो। यहाँ पे डैम भी आपको पता होगा। यहाँ से हमने इस रिवर का जो पानी है वो डाइवर्ट किया हुआ है रिवर सतलुज के लिए, इस प्लेसेस से, पंडो से, थ्रू टनल है। उसके बाद इस रिवर में देखिए एक और रिवर थोड़ा सा जब मंडी, ये मंडी है आपका, ये जो मार्क कर रहा हूँ मैं, ये ये मंडी है। मंडी से पहले मतलब इस तरफ को एक रिवर इसमें और आके मिल रही है, इस रिवर का नाम है उल। अब उल रिवर जो है मिलती तो आकर के यहाँ पे है मंडी में, लेकिन इसका ओरिजिन थोड़ा सा देखिए तो इस एरिया से हो रहा है ना जी, यहाँ से। और ये आपका कौन सा एरिया है, बरोट वैली है ये, बरोट वैली, ये जो है ना बरोट है, ये बरोट वैली से, कांगड़ा से। अब कांगड़ा से इसके बाद थोड़ा सा हल्का से यहाँ पे रुक के मैं आपको बता लूँ कि कांगड़ा से ना इसकी बहुत सी वैली निकलती है। अब आपको पता रहेगा कि ये जो पहाड़ है ना, यहाँ पे, यहाँ पे पहाड़ है ऐसे करके, ये कौन से पहाड़ है? धौलाधार, धौलाधार। अब देखिए धौलाधार को एक बार तो ये लारजी में काट रही है, धौलाधार को ये जो है वो यहाँ पे लारजी में रिवर जो है वो आपकी काट रही है। अब देखिए जितनी भी कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में ट्रिब्यूटरीज हैं रिवर की, रिवर ब्यास की, वो धौलाधार से ओरिजिनेट हो रही है। अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी धौलाधार से जो इसके ट्रिब्यूटरीज निकलते हैं उसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। उसके बाद देखिए ये रिवर डिस्ट्रिक्ट मंडी से होती हुई यहाँ पे, सॉरी मंडी बताना भूल गया, एक यहाँ से ना मंडी से थोड़ा सा पीछे ये इसमें एक ट्रिब्यूटरी आके मिल रही है, इसको बोलते हैं हम सुकेती। सुकेती, सुकेती इसकी कौन सी बैंक की ट्रिब्यूटरी है? लेफ्ट बैंक की। अब रिवर की डायरेक्शन इस तरफ को हो गई ना ऊपर को, तो इसका लेफ्ट साइड ये हुआ, राइट साइड ये हुआ, तो कौन सी साइड की बैंक की ट्रिब्यूटरी है सुकेती? लेफ्ट बैंक की ट्रिब्यूटरी है। अब थोड़ा सा और आगे चलें हम, और एक बार यहाँ पे आप ध्यान से नोटिस करना कि जो मंडी का टाउन है आपका, जो मंडी डिस्ट्रिक्ट है, हेडक्वार्टर है, वो भी इसके कौन से बैंक पे है? लेफ्ट बैंक पे सिचुएटेड है। ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आगे चलते हुए देखें तो ये तो आपकी आ गई उल। उसके बाद नेक्स्ट रिवर जो मंडी में इससे आके मिलती है, ये रिवर का ओरिजिनेट, इन रिवर का देखिए ओरिजिनेट कहाँ से हो रहा है। ये जो मार्क कर रहा हूँ सर्कल, ये है आपका कौन सा एरिया है? ये आपका बैजनाथ, बैजनाथ, और ये पालमपुर, पी फॉर पालमपुर, ये पालमपुर, ये पालमपुर है, मतलब ऐसे देखना। अब देखिए बैजनाथ और पालमपुर के आसपास में हमारे पास बैजनाथ, इसके बीच में देखिए दो ट्रिब्यूटरीज ये भी हैं। तो, तो जो बैजनाथ के आसपास से ट्रिब्यूटरीज निकली हैं, इनका नाम है, एक का नाम है बिन्नोखड या बिनवा बोलते हैं इसको, बिनवा रिवर, ये जो है बिनवा। और ये जो रिवर, रिवर है इसका नाम है आवा, ए डब्ल्यू ए, आवा, ये आवा ये है और बिन्नो ये, और दोनों जा कर के आ कर के मिल रही हैं रिवर में फाइनली यहाँ पर।
ये दो ट्रिब्यूटरीज हो गई, एक बिन्नो और एक आवा। किसकी ट्रिब्यूटरीज? ब्यास की। कौन से बैंक की? राइट बैंक की। ठीक है जी। उसके बाद हल्का सा देखें तो यहाँ पे ना संधोल है, ये संधोल में डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में एंटर कर रही है आपकी रिवर ब्यास। अब संधोल से थोड़ा सा आगे चलें तो हमारे पास एक रिवर ये आती है, ये, ये रिवर, ये जो है, इस रिवर का नाम है, इस रिवर का नाम है बेकर खड़ या बक्कर खड़, जो भी बोलेंगे इसको, बेकर खड़, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है बेकर खड़, ये वाली। उसके बाद ये आपका रिवर चलती हुई पहुंचती है आपकी यहाँ पे, ये है आपका सुजानपुर, इसको टेरा सुजानपुर बोलते हैं। टेरा सुजानपुर के ऑपोजिट, ऑपोजिट इस तरह से पालमपुर वाली साइड से एक रिवर आती है। इस रिवर का नाम है, ये जो रिवर है इसका नाम है न्यूगल, न्यूगल खड या न्यूगल नाला, न्यूगल खड। उसके बाद न्यूगल रिवर टेरा सुजानपुर के ऑपोजिट साइड में रिवर ब्यास से मिलती है। अब नेक्स्ट रिवर ये आपका नदौन है, ये नदौन है, ये जो है ये नदौन, डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर का नदौन। उसके बाद नदौन के थोड़ा सा पीछे इसमें एक और रिवर मिलती है जिसको नाम है कुन्ना हरी, कुन्ना खड बोल सकते हैं इसको, कुन्ना खड। ये कुन्ना खड है आपकी, ये, ये। अच्छा जी। उसके बाद हम देखते हैं कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से इसकी बहुत सी धौलाधार से ट्रिब्यूटरीज ओरिजिनेट हो रही है, क्योंकि ग्रेडियंट स्लोप ना इस तरफ को है, तो जितने भी कांगड़ा की रिवर्स होंगी इस एरिया में, जितनी भी रिवर्स होंगी वो सारी इस तरफ ही फ्लो करेंगी। तो मतलब कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट की जितनी भी रिवर है वो फाइनली अपना पानी किसमें ड्रेन, जा करके कॉन्ट्रीब्यूट करती हैं, तो रिवर ब्यास में। अब नेक्स्ट रिवर ये हमारा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा है। कांगड़ा के नीचे देखिए ये एक रिवर आ रही है यहाँ पे, और एक रिवर आ रही है यहाँ से धर्मशाला के इस साइड से, ये धर्मशाला आपका, ये, ये धर्मशाला, और इसके एक इस तरफ से आ रही है रिवर और धर्मशाला से एक इस तरफ से आ रही है, दो रिवर है। लेकिन सबसे पहले कांगड़ा के आसपास की ले लेते हैं। तो कांगड़ा के एक नीचे से जो रिवर आ रही है आपके टांडा के आसपास की रिवर है ये जो आपका, तो इस रिवर का नाम है जो टांडा के नीचे से आ रही है रिवर ना जी, इसका नाम है बाण गंगा। कांगड़ा के नीचे से ये रिवर है बाण गंगा, बाण गंगा। और ये रिवर है आपकी कौन सी, बनेर खड, ये आपकी बनेर खड है, बनेर खड, ये वाली रिवर, ये बनेर खड है, ये बाण गंगा, ये दोनों आपस में मिल रही हैं। फिर ये जा करके फाइनली ड्रेन कहाँ कर रही है, ब्यास में। और कहाँ पे, हरिपुर गुलेर के आसपास, हरिपुर गुलेर। ये कांगड़ा की हिस्ट्री में हरिपुर गुलेर का बहुत ही इम्पोर्टेंस है। मतलब कांगड़ा के राजा थे जिन्होंने कि हरिपुर गुलेर की स्थापना की थी। वो एक हिस्ट्री का टॉपिक है, जब हिस्ट्री कवर करेंगे तो हम उसको भी तब देखेंगे इस पार्ट को, हिस्ट्री वाले पार्ट को। तो आपने याद रखना है कि ये जो आपकी बनेर खड्ड है, ये बनेर खड्ड कहाँ पे आप आकर के मिल रही है? हरिपुर के पास में। फिर देखिए धर्मशाला के इस तरफ से भी एक रिवर ओरिजिनेट हो रही है, ये वाली। अब इस, ये जो रिवर है इसका नाम है, इसका नाम है हमारे पास गजखड। क्या है? गजखड, गजखड। अब उसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट आती है रिवर, उसका नाम है, ये जो रिवर है इसका नाम है खौली, शाहपुर के आसपास से आती है। ये आपका नूरपुर है। नूरपुर के आसपास से पहली तो ये आगे खड्ड आपकी, इस खड्ड का नाम है जब्बर खड्ड, जे जब्बर खड्ड। और ये लास्ट वाली ये जो है, ये, इसका नाम है चक्की खड्ड। क्या है? चक्की खड्ड। ये होगी कुछ मेन मेन। अभी बहुत सारी खड्ड होती हैं, मतलब बहुत सी खड्डें जो है वो जाके मिलती हैं, तो हर को तो देखना इम्पॉसिबल है। तो हम मेन मेन जो है उनको हमने कवर कर लिया। तो कुछ इस तरह से मैप हमारा बन गया। इसलिए मैं आपको कहता हूँ ना कि आप साथ साथ में जो है वो मैप जो है बनाते रहें, ताकि आपके पास जो मैप बन के आएगा वो एटलीस्ट इससे तो अच्छा होगा। लेकिन मुझे समझाना भी होता है, इसलिए जो है वो अब मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है ये। तो एक बार हमने फिर से देख लेते हैं। ये हो गया हमारे पास रिवर ब्यास। सबसे पहले ब्यास कुंड से ओरिजिनेट हो रही है। अरे भाई ये तो बहुत ही मुश्किल हो गया ऐसे समझाना। चलो एक बार फिर हम इसको देख लेते हैं। रिवर का इंट्रोडक्शन सोर्सेज हो गए थे, देन विल सी. अब हम देखते हैं, अब इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा हल्का सा देख लेते हैं रिवर का क्या नाम, क्या मतलब कहाँ से इसका नेम वगैरह आए वो देख लेते हैं। और जी क्या नाम है जी रिवर का? वेदों से आया ये नाम, मतलब वेदों में जिस नाम से रिवर को मेंशन किया गया वो है अर्जिक्या। वेदों में इसको व्यास नहीं लिखा गया, वेदों में इसको लिखा गया अर्जिक्या। संस्कृत में भी इस तरह से इसको व्यास नहीं लिखा गया, व्यास आज का नाम है, लेकिन संस्कृत में इसका नाम है विपाशा। ग्रीक हिस्टोरियंस ने इसको बोला है हिफेसस। क्या बोला है? हिफेसस। तो हिफेसस किसने बोला है? ग्रीक हिस्टोरियन ने, याद रखना है आपको। अर्जिक्या कहाँ पे लिखा गया? वेदों में। और विपाशा संस्कृत नाम है, और आज का नाम ब्यास, जो तो हम पढ़ ही रहे हैं। तो इस तरह से इस रिवर के डिफरेंट डिफरेंट नेम्स हैं। देन इसकी सोर्स तो मैंने आपको बता दिया। सोर्स कहाँ से निकल रही है? ब्यास कुंड से। ब्यास कुंड से, व्यास कुंड से फ्लो करने के बाद रिवर, अब व्यास कुंड के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे मेंशन किया हुआ है मैंने कि 3960 मीटर इसकी टोटल एलिवेशन है व्यास कुंड की। और ग्लेशियर लेक है, मतलब ग्लेशियर से बनी हुई लेक है। कौन सी? पीर पंजाल रेंज में है।
और इसकी एक और स्ट्रीम थी, दूसरी स्ट्रीम जो इसमें पलचन विलेज में मिल रही है, उस स्ट्रीम का नाम है व्यास ऋषि। तो आपको ये भी याद रखना है। एक अभी कौन सी स्ट्रीम थी, एक व्यास कुंड वाली स्ट्रीम और एक व्यास ऋषि वाली स्ट्रीम आपस में पलचन में मिल रही है, पलचन में मिल रही है। पलचन में मिलने के बाद इसमें देखिए जो ये ना ब्यास कुंड वाली स्ट्रीम है ना, एक्चुअली इस तरफ जो वैली है उस वैली का नाम है सोलंग वैली, मतलब सोलंग वैली है इस तरफ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अगर बनाना चाहूँ तो ये आपका आ गया पलचन। पलचन से इस तरफ को ना पुराना लेह जो हाईवे था ना, मना, मनाली लेह हाईवे, लेह हाईवे, वो इस तरह से जाते थे। लेकिन अब रोहतांग टनल बनी है, वो किस तरह को बनी है, पलचन में पहुँचे आप, पलचन से आप इस तरफ सोलंग की तरफ जाएंगे, सोलंग से भी थोड़ा सा आगे यहाँ पे एक और वैली आती है, उस वैली का नाम है धुंधी वैली। धुंधी वैली, धुंधी वैली से हमने एक टनल बनाई। धुंधी वैली से यहाँ पे आपकी ये आ गई पीर पंजाल। धुंधी वैली से एक टनल यहाँ से बनी हुई है, ये, ये इसको हमने रोहतांग टनल या अटल टनल के नाम से जानते हैं इसको, अटल टनल, ये आपकी अटल टनल है। तो जो पुराना रास्ता है वो एक्चुअल में यहाँ से है, जो पलचन से आप टर्न करते हो तो इस तरह से जाते हो, यहाँ पे आपका रोहतांग पास है यहाँ पे। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन ये हुई। उसके बाद देखिए टोटल डिस्टेंस जो है रिवर का अप्रॉक्सीमेट 256 किलोमीटर है। Himachal की बात कर रहे हैं, मतलब Himachal में ये 256 किलोमीटर फ्लो करती है। और उसके बाद फ्लो करने के बाद Himachal के बाद क्या क्या होता है इस रिवर का, सतलुज में जाके मिलती है जी। कहाँ पे? हरिका पट्टन। कहाँ पे ये? पंजाब में, ठीक है। उसके बाद ट्रिब्यूटरीज तो हमने देख ही ली इसकी। पार्वती कौन सी बैंक की ट्रिब्यूटरी है जी? पार्वती। लेफ्ट और राइट? लेफ्ट बैंक। क्या है सबसे बड़ी? One of the most significant tributary of river Beas, ये तो हमने कवर किया ही है। पार्वती में भी कौन कौन सी दो खड्डा आपस में मिल रही थी? अगर पार्वती रिवर में भी दो खड्डे आपस में मिल रही थी ना जी, अगर यहाँ पे मैं दोबारा से बनाना चाहूँ तो कुछ इस तरह से फ्लो करती है रिवर, यहाँ से एंटर करके मंडी में, फिर बॉर्डर पे, यहाँ थोड़ा बॉर्डर पे फ्लो करती है ऐसे करके बॉर्डर पे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बना आपका और फिर छोड़ के चला जाती है। तो जो पार्वती है ना जी, इस थोड़ा सा इस तरफ को थी, यहाँ को है थोड़ा सा इस तरफ को, तो पार्वती रिवर यहाँ जाकर मिलती है, यहाँ से आती है पार्वती रिवर इस एरिया से। उसके बाद पार्वती में भी दो मिल रहे थे एक नाले, एक ये मिल रहा था तोंस और ये मिल रहा था आपका मलाना। पार्वती में आके मिल रहे हैं ना जी। और पार्वती फिर कहाँ पे मिल रही है फाइनली? ब्यास में। कहाँ मिल रही है? भुंतर के पास में। ये भुंतर थोड़ा सा इस तरफ को है, ये इस तरफ को है ना, भुंतर में आके मिल रही है। उसके बाद नेक्स्ट हमने यहाँ देखी एक हरला खड़ देखा जो थोड़ा सा ऊपर यहाँ पे, ये आपकी बजौरा मिल रही है। फिर हमने देखा कि एक सैंज आ रही है वो यहाँ से लगभग यहाँ पे एक पीक है, उस पीक का नाम भी मैंने आपको बताया था, मेरे को इस पीक का नाम है सुप्पाकुन्नी पीक। सुप्पाकुन्नी पीक यहाँ से आपकी सैंज आ रही है, वो यहाँ पे जा कर के मिल रही है। सैंज में भी एक नीचे से खट वो आ रही है रिवर, तीर्थन रिवर, जो कि आपकी बंजार के एरिया से आ रही है, और ये मिल रही है आपकी लारजी में जा कर के, ये आपकी लारजी आ गई। उसके बाद नेक्स्ट ट्रिब्यूटरी हमने देखी यहाँ पे ऑट से, अब ये टनल इस तरह, ऑट सॉरी ऑट से ये फ्लो करना स्टार्ट कर दिया इसने वेस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। अब ऑट के पास में हमने देखा कि यहाँ पर पंडोह है, पंडोह में हमने एक टनल के थ्रू इसका जो पानी है ना जी, वो रिवर सतलुज में डाल दिया है पंडोह डैम के थ्रू, यहाँ पर टनल के थ्रू। उसके बाद हमने देखा मंडी यहाँ पर है, मंडी के आसपास में एक रिवर इससे ऊपर से आके मिल रही है यहाँ से, इसका नाम है गजखड। उसके बाद हमने यहाँ पालमपुर के साथ बिन्नो खड़ देखी, फिर हमने आवा खड़ देखी यहीं से, फिर हमने न्यूगल देखी जो कि टीरा सुजानपुर यहाँ पे ना आपका टीरा सुजानपुर के पास ऑपोजिट साइड मिल रही थी। तो ये सारी कहाँ से आ रही हैं? धौलाधार से। ये आपकी धौलाधार होगी, सब धौलाधार से फ्लो कर रही है, ग्रेडियंट नीचे की तरफ को इनका। उसके बाद हमने देखा बाणगंगा कांगड़ा के नीचे से, फिर यहाँ से बनेरखड या हरिपुर गुलेर के पास में आकर के फिर रिवर्स में मिल रही है। उसके बाद हमने देखी गजखड, उसके बाद हमने देखा इसको यहाँ पे जा कर के, उसके बाद ये नूरपुर के आसपास में देखी हमने जो खौली आती है यहाँ शाहपुर के आसपास से, फिर हमने यहाँ नूरपुर के आसपास से देखी है खड, फिर चक्की खड़ी आगे बॉर्डर बनाती हुई आपका पठानकोट के साथ। तो ये होगी कुछ इसकी ट्रिब्यूटरीज। उसके बाद लेफ्ट बैंक भी थी ना थोड़ी, यहाँ पे एक सुकेती थी, सुकेती के बाद बक्कर खड़ थी यहाँ पे या बेकर खड़। उसके बाद यहाँ पे नदौन के पीछे थोड़ा, यहाँ नदौन है तो यहाँ से पीछे से ये आपकी कुना खड़। फाइनली फिर हमारे पास कौन सा डैम बना, पोंग डैम। ये इसकी ट्रिब्यूटरीज थी हमने जो रिवर की देखी। तो इस तरह से आपको रिवाइज़ करना है आपने, रफली ड्रॉ की है मैंने, ऊपर थोड़ा प्रिसाइज है लेकिन ऊपर देखने लाइक तो रहा नहीं अब। तो यहाँ पे आपने ये इस तरह से ड्रॉ करना है। तो ये होगी हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट इसकी ट्रिब्यूटरीज। और स्टार्ट कहाँ से हुई थी जी? ब्यास कुंड से, यहाँ से। ठीक है जी, अब फिर से देख लेते हैं हमने और क्या मैंने लिखा हुआ यहाँ पे। देखिए बाणगंगा भी होगी, ठीक है जी। हाँ सैंज, सैंज आपको बता दी थी मैंने। जो सैंज जो है वो एक इसकी एक और मेन ट्रिब्यूटरी है जो कि ब्यास रिवर से ऑट के पास में मिलती है ना, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट की। और तो मंडी में, लेकिन ये लारजी में जाके मिलती है एक्चुअल में। ऑट नहीं होगा यहाँ पे, लारजी होगा।
उसके बाद सैंज में भी एक रिवर मिलती थी, कौन सी थी वो? तीर्थन। तीर्थन कहाँ से निकल रही थी? तीर्थन, तीर्थन आपकी निकल रही थी कौन से एरिया से? बंजार वाले एरिया से। ये आपको एज इट इज़ याद रखनी है, मैप, मैप पे देखेंगे तो आसानी से याद रहेंगी। अगर ऐसे, ऐसे अगर, अगर आप ना इस तरह से पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो बहुत मुश्किल होता है रिटेन करना। अगर आप मैप की सहायता से थोड़ा बहुत मैप पे देख लेंगे और साथ में फिर यहाँ पढ़ लेंगे तो आपको लंबे समय तक याद रहने की प्रोबेबिलिटी आपकी बढ़ जाती है, मतलब लंबे समय तक याद रहता है आपको। और उल देखिए हमने, उल आपकी कहाँ से व्यास को ज्वाइन कर रही है? पंडोह के ऊपर या मंडी और पंडोह के बीच में एक्चुअल में ये ज्वाइन करती है। उसके बाद हमने देखा था बड़ा बंगाल रीजन से ओरिजिनेट हो रही थी और बड़ा बंगाल को हिडन वैली कहा जाता है। हिडन वैली कहने का कारण मेरे हिसाब से ये है कि यहाँ पे तो धौलाधार है, ऊपर से आपकी पीर पंजाल है, तो बीच में जो इस तरह से दो पहाड़ के बीच में से वैली जो बनेगी वो क्या होगी? हिडन वैली होगी। इस तरह से बड़ा बंगाल वैली को हिडन वैली कहता है। उसके बाद हमारे पास आ गई बाणगंगा रिवर। ये बाणगंगा रिवर जो है इसका नाम कहाँ से आया? ये बोलते हैं कि रैपिड फ्लो, मतलब बाण, बाणों की तरह चलने वाली बाण गंगा, तो वो तो रैपिड फ्लो है इसका, इसलिए इसका नाम शायद वहाँ से निकला हुआ है। और उसके बाद हमने देखा ना, देखिए मेन इंपॉर्टेंट ये भी है hydro electrical power projects. River के आसपास में जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट है, इकॉनमी को अनडाउटली Himachal की इकॉनमी को कंट्रीब्यूट करते हैं ये हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स। अब ब्यास रिवर का फ्लो इतना है, मैंने जैसे कि आपको यहाँ ना मैप में बताया, जैसे ये मैप है, इस तरह इसको देखो आप ध्यान से, इस मैप में पेन, अब देखिए ये है आपको ट्रांसवर्स वैली, मैंने आपको बताया था ये रिवर है, यहाँ से फ्लो कर रही है ये, तो ये ट्रांसवर्स वैली में फ्लो कर रही है, मतलब ट्रांसवर्स वैली फ्लो नहीं कर रही, बना रही है, क्योंकि रिवर का ये फीचर है, मतलब है ना जी, रिवर बना, रिवर जो है वो बनाती है ट्रांसवर्स वैली, वैली बना रही है, उस वैली का नाम है transverse valley, Kullu valley is a transverse valley. अब देखिए रैपिड फ्लो का एक कारण तो ये कि देखिए ऊपर से नीचे यहाँ आ गया। दूसरा देखिए कांगड़ा के ना, ये देखिए आप कांगड़ा के रीजन यहाँ पे हाइट वाला एरिया है, ये धौलाधार का एरिया है, ये सारी धौलाधार है। धौलाधार के एरिया, एरिया थोड़ा हाइट का है, नीचे एकदम से आपका प्लेन आ जाता है, तो यहाँ से भी हाइट से एकदम से रिवर आती है, तो इसका इनका भी फ्लो कैसा रहेगा। जैसे यहाँ पे जो ये आपकी उल नाला है ना जी, उल खड़ जो है ये रिवर यहाँ, यहाँ जैसे इनका जो इन इसका फ्लो भी बहुत तेज़ होता है बहाव, तो वो हेल्प करते हैं, मतलब कहीं ना कहीं आपकी इलेक्ट्रिसिटी के लिए चाहिए क्या होता है, आपको टरबाइन फ्लो मतलब घुमाना है, तो उसके लिए आपको चाहिए कि पानी जितने स्पीड से आकर के आपके टरबाइन को रोटेट करवाएगा उतना आपके लिए सही रहता है इलेक्ट्रिसिटी मतलब बनाने के लिए, यही चाहिए हमको।
तो बहुत से हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स होने का कारण ये भी है कि रिवर का जो फ्लो है, फास्ट फ्लो, और उसका वॉल्यूम, पानी भी काफ़ी अच्छी मात्रा में, ग्लेशियर है आसपास में, तो पानी अच्छा आइडल कंडीशन में, आइडल रिसोर्सेज है आसपास में, इसलिए ये दो कंडीशन फुलफिल करती हैं। इसी बेसिस पे यहाँ पे बहुत से हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स हैं। अब देखिए पंडोह डैम की बात करें हम तो डिस्ट्रिक्ट मंडी में लोकेट है, मैंने बता दिया आपको, ये मैप में भी दिखाया था आपको मैंने पंडोह कहाँ जैसे Himachal प्रदेश में। अच्छा, पोटेंशियल पावर पोटेंशियल कितना, मतलब कितने मेगावाट इसका पावर पोटेंशियल है, 990 मेगावाट, याद रखना आपको। इस तरह की जो फैक्ट है ना वो आपको याद रखने की कोशिश करनी, बार बार पढ़ेंगे तो याद होंगे, एक, अभी एक, एक बार देखे तो मुश्किल से याद होते हैं। उसके बाद फैक्ट देखते हैं इसके बारे में क्या है। कंक्रीट ग्रेविटी डैम है जी। उसके बाद ब्यास रिवर का यहाँ पे ना हमने ये देखना है, आपने वाटर डाइवर्ट किया हुआ है, किस नदी का वाटर डाइवर्ट किया हुआ है किसमें, तो सर एंड मैम ब्यास नदी का पानी हमने सतलुज नदी में डाइवर्ट किया हुआ है, किसके थ्रू, टनल के थ्रू। इसको बोला जाता है हमने पंडोह टनल। अब इस डाइवर्जन से कुछ ना कुछ हेल्प तो हुई होगी, पहली बात तो ठीक है, इसमें बहुत सा पानी था उसको इसमें डाइवर्ट कर दिया, तो बीच में इरिगेशन पर्पज़ के लिए जो एरिया है वहाँ पे यूज़ हो सकता है। हमने इसको डाइवर्जन के थ्रू पानी डैम के थ्रू रोका, थोड़ी बहुत इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करवा ली, ठीक है जी, और इस तरह से हमने दोनों रिवर्स को कनेक्ट करवा दिया। उसके बाद हम देखते हैं, ये एक्चुअल मैप में दिखा लेता हूँ आपको मैं, ये वाला एरिया है पंडोह, यहाँ से ये जो बता रहा था मैं, ये आपने इसका पानी यहाँ से डाइवर्ट किया हुआ है इस एरिया से, ये ये पंडोह है, टनल के थ्रू यहाँ से पानी आपने डाइवर्ट करवा दिया। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है लारजी। अच्छा, एक बार ना इसको हम लारजी, लारजी को, जो लारजी आपका, ये आपका कहाँ जैसे है, पहले तो इसकी क्षमता कितनी, 126 मेगावाट की क्षमता है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है ये, और पोटेंशियल इसका मैंने बता दिया, ठीक है। अब इसको मैप पे भी देख लेते हैं। ये आपका, ये आपकी सैंज रिवर आ रही है इस तरफ से, यहाँ से आपकी तीर्थन आ रही है, यहाँ पर पे हमने एक, ये हमने यहाँ पे डैम बनाया है, ये आपका लारजी है, लारजी। अब लारजी में आपने 2014 की बात है कि 15 की बात है, मैंने इसमें लिखा भी हुआ है। तो कुछ कॉलेज स्टूडेंट्स आए हुए थे घूमने के लिए, तो मेरे को लगता है वो रिवर के बैंक के लॉन्ग दे वर रोमिंग ना, तो क्या हुआ कि रिवर इस लारजी का जो है पानी था उसको छोड़ दिया, और वीडियो भी देखी होगी आपने उस, उस समय, बहुत वायरल हुई थी वो। तो बच्चों ने बहुत से 25 इतने बच्चे थे, उनकी जान चली गई थी उसमें, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है पर इतने ही थे रफली ना, इतने बच्चे थे उन्होंने अपनी जान गंवाई है इसमें। तो ये लारजी आपको याद रखना है।
तभी न्यूज़ में था। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है सैंज। सैंज हमने बता दिया, लार्जी सॉरी लार्जी बताइए, सैंज डिस्कस कर रहे थे हमने। तो सैंज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट भी यहीं पे बना हुआ है। यहाँ जैसे सैंज, ये आपका सैंज है तो यहाँ जैसे ही बनाया हुआ 126 मेगावाट, कितनी क्षमता इसकी सैंज की, हंड्रेड हंड्रेड मेगावाट, एक सौ छब्बीस लार्जी की। उसके बाद थाना प्लेन मंडी में एक सौ इक्यानवे मेगावाट, ये प्लांट, ये इसका, इसका जिक्र जो है वो इकोनॉमिक सर्वे में भी दिया है इस बार की, तो आपको इकोनॉमिक सर्वे पढ़ेंगे तो ध्यान से वहाँ भी देखना है इसको। उसके बाद पार्वती सेकंड और पार्वती थर्ड। अब पार्वती सेकंड और पार्वती थर्ड के बारे में मैं आपको बता दूं तो पार्वती जो रिवर है वो तो आपकी ये पार्वती रिवर है, ये आपकी पार्वती रिवर है ये। अब पार्वती रिवर में हमने क्या किया हुआ है कि यहाँ पे ये मलाना का है ना जी, यहाँ मलाना में भी हमने इसका मलाना का पानी रोक के यहाँ पे भी हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं। मलाना टू है इसमें, हंड्रेड मेगावाट का है। और अभी रिसेंटली लास्ट ईयर मेरे को लगता है यहाँ का डैम जो डैमेज हो गया था फ्लैश फ्लड्स के कारण, और जिस तरह से आजकल भी फ्लड आ रही है Himachal में, तो वो तो उसके बारे में अलग से वीडियो बनाएंगे, उसको वहाँ पे थॉरली डिस्कस करेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पे बनाया हुआ है कौन सा, पार्वती, पार्वती टू एट आठ सौ मेगावाट का यार, Parvati two eight hundred megawatt का। अब पार्वती टू में हमने क्या किया है, यहाँ से हमने पानी रोका है, उसका पानी का डाइवर्जन डाइवर्ट किया हमने पानी को इसके दूसरे चैनल में, मतलब सैंज वाले उसमें ना, इसमें हमने इसको डाइवर्ट किया। तो पार्वती टू से पार्वती थ्री एक्चुअली आपका सैंज पे है, और कितने मेगावाट क्षमता है इसकी पार्वती, ये है ना आपका Parvati three five hundred twenty, Parvati two eight hundred. तो पार्वती टू के पानी को रोक करके डाइवर्जन हमने यहाँ कर दिया, ये सैंज नदी पे बनाया गया है five hundred twenty megawatt Parvati three project. Malana one Malana two बता दिया मैंने आपको। मलाना टू एक्चुअल में हंड्रेड मेगावाट का, ये एट्टी फाइव या एट्टी समथिंग है इसकी कैपेसिटी, मुझे भी याद नहीं, आपने इसको चेक करना है मलाना वन को कितना है। मलाना टू हंड्रेड मेगावाट का। बस्सी डिस्ट्रिक्ट मंडी में सिक्सटी मेगावाट का ये कैपेसिटी का है। शानन, ये I am sure आपने सुना होगा, अगर आप न्यूज़ फॉलो करते हैं तो आपको शानन के बारे में ज़रूर पता होगा। शानन एक्चुअल में पंजाब स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के अंदर आता है ये। अब बोलेंगे कैसे, तो सर एंड मैम नाइन्टी ईयर की, सौ साल की इसकी नाइन्टी नाइन ईयर्स की लीज़ पे दे दिया गया था ये नाइनटीन थर्टी फोर, फिर जब भी यहाँ से सब्ट्रैक्ट कर लो उसके आसपास।
तो ये दिया गया था उस समय के राजा के द्वारा लीज पे दे दिया गया था। अब इसकी लीज़ ख़त्म हो रही है 2024 में। तो स्टेट हमारी Himachal सरकार बोल रही है पंजाब गवर्नमेंट को कि हमको इसको हैंड ओवर कर दीजिए, आप वापस कर दीजिए। लेकिन ये भी अब पॉलिटिकल इशू है तो देखते हैं, इसको फॉलो करें आप, देखें क्या बनता है इसमें नेक्स्ट ईयर तक। और 110 मेगावाट इसकी कैपेसिटी है, बना किस पे? उल रिवर पे बना है, जोगिंदर नगर के आसपास। आपका उल टू मंडी 70 मेगावाट, उल थ्री हंड्रेड मेगावाट, ये भी मंडी पे, उल नदी पे बनाए गए हैं, वही वाले। ये उल नदी है आपकी, यहाँ पे शानन का एरिया है, पस्सी शानन यहीं आसपास उल के, उल टू उल थ्री इस पे बनाए हुए हैं, इस नदी पे। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आ रहा है धौला सिद्ध। धौला सिद्ध देखना आपने, एक्चुअली में धौला सिद्ध बना हुआ आपका, इसको एस जे बी एन बना रहा है, सतलुज जल विद्युत निगम Himachal प्रदेश के हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पे बना रहा है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में, इसको डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में बन रहा है धौला सिद्ध। और इसका ये देखिए मैंने यहाँ लिखा ना run of the river, R O R, run of the river model पे बन रहा है। इसमें क्या होता है देखिए, स्लाइटली समझने वाली बात है। रन ऑफ द रिवर जो है वो हमारा जो कन्वेंशनल तरीका ना जी, हमने पानी को स्टोर करा करते हैं, हम एक ज़रा रोक लेते हैं डैम के थ्रू और फिर चैनलाइज करके प्रॉपर उसको क्या करते हैं, हाइट से गिरवाते हैं टनल के थ्रू या जैसे भी ले जा करके, और हम टरबाइन को रोटेट करवाने के लिए फिर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं। मतलब इसके लिए में हम क्या करते हैं मेनली डैम कंस्ट्रक्ट करने के बाद पानी को एक जगह रोकते हैं। लेकिन run of R O R model में ऐसा नहीं करते हम। जो run of the river system है इसमें क्या करते हैं, इसमें मान लीजिए ये नदी आ रही है तो हम क्या करेंगे, नदी में से चैनल बनाएंगे, उस इस चैनल से ले जा करके यहाँ पे हमारा मतलब मतलब यहाँ पे हमारा स्टेशन है मान लीजिए, जहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी बनाएंगे। तो रन ऑफ द रिवर में होता है कि रिवर से लेकर के हम डैम ना बनाए, डैम ना बना कर, बिना डैम को बिना बनाए, डैम से हम या इससे सॉरी रिवर से पानी ले लेते हैं, टरबाइन को रोटेट करवा के बाद में वो पानी जो है फिर रिवर में वापस डाल देते हैं। मतलब इसमें डैम जो है हम वो कन्वेंशनल तरीके से डैम नहीं बनाते run of R O R model में। तो ये हल मतलब कन्वेंशनल ठीक है मॉडल है, क्योंकि डैम बनाने से क्या होता है यार, बहुत से इसके वो भी हैं, नुकसान भी है। एक तो आपको डैम बनाने के लिए जगह चाहिए, वहाँ पे कुछ भी हो सकता है, वनस्पति हो सकती है, मतलब वहाँ पे लोग रह सकते हैं, उनको विस्थापित करना पड़ता है। जैसे पोंग डैम बना था तो आपने पढ़ा होगा कितनी सारी विलेज जो है उनको हमने क्या किया, उनको वहाँ से स्थानांतरित, उनका मतलब उनको कहीं और रीलोकेट करना पड़ा। तो ये हो गया। दूसरा यहाँ पे अब डैम बना तो आसपास लोग ही नहीं रहते, उसके आसपास बहुत सी इकोलॉजी भी थी उसकी, मतलब बहुत से मतलब पेड़ भी होंगे, फॉरेस्ट लैंड होगी, वो भी डिस्टर्ब होती है इकोलॉजिकल। फिर यहाँ पे मतलब बहुत से पशु पक्षी भी रहते हैं, वो सबको नुकसान होता है डैम से। दूसरा होता है कि डैम कि आपकी इकोलॉजी को डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है जी। तो डैम के मतलब आर ओ आर मॉडल में हम क्या करते हैं, डैम के बिना ही रिवर को, रिवर से हम कुछ पानी लेकर के अपने यूज़ के में लाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करवाने के बाद उसी रिवर में बिना उस रिवर के कोर्स को डिस्टर्ब किए हुए वापस पानी रिवर में डाल देते हैं। ये आपका आर ओ मॉडल हो गया। सिक्सटी सिक्स मेगावाट का धौला सिद्ध में ये बनाया जा रहा है एस एस जे वी एन के द्वारा। उसके बाद पोंग डैम, ये आपका पोंग डैम है, ये वाला पोंग डैम, ये पोंग डैम। अच्छा, पोंग डैम पे भी हम यहाँ जैसे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करवा रहे हैं, कितने मेगावाट की? 360 मेगावाट की। अच्छा जी, अब ये hydro these hydro electrical power projects इनका रोल क्या है? अच्छा, कुछ और भी है ना, बता दूँ, बहुत से वैसे तो यार छः छः बीस पच्चीस पच्चीस मेगावाट के इन एरिया में हल्के मतलब छोटे छोटे जो आपके नाले हैं ना, यहाँ पे भी लगाए हुए हैं, जैसे कि बिनवा पे लगा हुआ है, गज पे लगा हुआ है, बनेर पे लगा हुआ है, बिन्नों पे लगाया हुआ हमने, गज खड्ड पे लगाया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लगा हुआ गज खड्ड में भी है आपके, हर जगह मतलब खौली खड्ड में भी हमने छोटे छोटे जो है less than twenty five megawatts के यहाँ पे भी हम रन करवा रहे हैं, यहाँ भी प्रोजेक्ट लगे हुए हैं इन एरिया में भी। उसके बाद अब हम देखते हैं रिवर नेक्स्ट क्या हमारे पास एग्रीकल्चर, नहीं सॉरी ये रह गया, हाँ, these hydroelectrical इनका रोल क्या है, मतलब हाइड्रोइलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स का रोल क्या है। पहले तो देखिए ये इलेक्ट्रिसिटी डिमांड को कैटर करते हैं, जितनी ही हमारी Himachal प्रदेश की इलेक्ट्रिसिटी डिमांड है उसको क-, पूरा करने के साथ साथ सेल भी कर लेते हैं इसको, है ना। तो इकोनॉमिकल वाइबिलिटी भी है, इकोनॉमिकली Himachal जो है वो डिपेंड करता है इलेक्ट्रिसिटी सेल के ऊपर, अपने पड़ोसी राज्यों को बेचते हैं। स्टेट की कमिटमेंट है सस्टेनेबल एनर्जी डेवलपमेंट के लिए। देखिए हमने कन्वेंशन जो हमारे पास फॉसिल फ्यूल एनर्जी थी उससे हम, उससे हम जो है वो सस्टेनेबल एनर्जी की तरफ जाने का एक बहुत अच्छा माध्यम है ये जो हमारा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स हैं। लेकिन इसके बेनिफिट्स, बेनिफिट ही देखें इसके आपके, उसके बाद एफिशिएंट वाटर का यूज़ कर रहे हैं मतलब, चलो ये तो हो गया। अब कॉन्स देखिए, जो ये प्रो, प्रोज है ना इसके, इसके कॉन्स भी उतने ही हैं। Essential address the environmental concern, मैंने जैसे कि बताया डैम बनाएँगे, पहले तो पानी आ रहा है, उसके हमने कोर्स को रोक दिया, ठीक है जी। पहले तो उसने हमें जनरल जिस, जिस फ्लो से पानी जा रहा था या जिस कोर्स जो पानी का था, जो नदी की एक्चुअल में, जो नदी का मतलब एक्चुअल में बहने का स्थान था, उसको हमने थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत क्या बहुत हद तक डिस्टर्ब किया हुआ है। डैम बना दिया, पानी को टनल में डाल के हमने कहीं और कहीं का पानी कहीं निकाल दिया, ठीक है जी। उससे पहले तो इकोलॉजी आपकी डिस्टर्ब हुई। आपका सबसे पहले आपने टनल बनाई, उसमें से जो आपका पहाड़ों को आपने मतलब डिस्टर्ब किया, देन मक ला के लाते हैं, मतलब जो अंदर से एग्जिबिट जो जितना भी आपने प्रोजेक्ट में अंदर से ना टनल से जो आपका मक निकलती है उसको हमने कहाँ कहाँ जाके फेंक देते हैं हम, रिवर के बैंक के अलॉन्ग फेंक देते हैं। बारिश होगी वो सारा पानी नीचे, तो हमने देखिए डिस्टर्ब किया हुआ है हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट बनाने के लिए। कहीं ना कहीं बहुत हद मात्रा में हमने जो है वो इकोलॉजी को भयंकर तरीके से डिस्टर्ब करा हुआ है। उसके बाद लोकल कम्युनिटी की की लाइफ को इम्पैक्ट करता है, जैसे कि पोंग डैम बनाने के लिए हमने इतने सारे लोगों को जो है वो रीलोकेट कर दिया, मतलब उनके एक्चुअल घर छोड़ के उनको कहीं और जाना पड़ा डैम के अकॉर्डिंग। तो ये तो है ही है। अभी रिसेंट ना द हिंदू में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है, आई थिंक ट्वेंटी सिक्स, दो तीन चार दिन पहले ट्वेंटी सिक्स को आर्टिकल पब्लिश हुआ था। तो उसमें Himachal में जो करंट सिचुएशन है, जिस तरह से फ्लड आ रहे हैं, उसको उन्होंने कवर किया है। तो उसको हम जो है वो नेक्स्ट या नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा कि उसको मैं अच्छे तरीके से कवर करूँ। उसमें बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने लिखा हुआ है कि जो हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स हैं ना, इनका क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या वो मैन मेड फ्लड्स हैं, डिज़ास्टर जो है वो मैन मेड है, तो उसको हम कवर करेंगे। तब मैं आपको अच्छे तरीके से समझा दूँगा कि हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट्स का एक्चुअल में क्या क्या मतलब किस तरह से इम्पैक्ट कर रहे हैं। तब देखेंगे हम इसको। अब देखिए रोल ऑफ एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर का यार रोल रहता है। अगर रिवर आपके आसपास में है, पानी है, क्योंकि Himachal का बहुत सा ऐसा एरिया है जो कि मानसून पे डिपेंड होता है, मतलब बारिश जो है वो होगी तो हमारे पास यहाँ पे खेती अच्छी तरह से होगी, नहीं तो इरिगेशन की फैसिलिटीज़ बहुत से अभी तो खैर बना रहे हैं हम, प्रोजेक्ट लगे हुए हैं बहुत से, लेकिन बहुत सा एरिया ऐसा भी है Himachal है जहाँ पे कि हमारा इरिगेशन जो है वो नहीं हो सकता, मतलब उस तरीके से आप जो प्लान वे से नहीं करवा सकते क्योंकि हिली एरिया बहुत ज़्यादा। और जैसे कांगड़ा में तो कुल के थ्रू हम करवा देते हैं इरिगेशन, कुल सिस्टम है कांगड़ा में इरिगेशन के लिए, जो प्लेन इलाके यहाँ पे चला ही हुआ है इरिगेशन का। तो जो एक्चुअल में ना जो रिवर ब्यास है, फर्टाइल प्लेन्स नीचे आपके जब उतरते हैं मंडी से नीचे की तरफ, तो एग्रीकल्चर में क्रूशियल रोल प्ले करती है, मतलब ये रिवर जो है। उसके बाद रिवर का वाटर जो है इसको इरिगेशन में यूज़ कर रहे हैं हम। ग्रोथ इससे क्रॉप ऑब्वियस है क्रॉप बनेगी, पानी तो चाहिए, चावल को पानी चाहिए, तो चावल की खेती भी हो रही है आपका कांगड़ा के निचले हिस्से में। उसके बाद वीट होता है, फ्रूट, फ्रूट भी जैसे एप्पल है आपका, ये एप्पल बेल्ट है जा रही है आपकी, कुल्लू मनाली वाला एरिया जो पलम होता है। एग्रीकल्चर प्राइमरी ऑक्यूपेशन अभी भी Himachal में, बहुत से लोगों की डिपेंडेंसी अभी भी एग्रीकल्चर पे है, तो रिवर जो है उनके लिए बहुत हेल्पफुल भी है, ठीक है जी। उसके बाद हम देखेंगे इसका इकोसिस्टम और बायोडाइवर्सिटी के लिए कंट्रीब्यूशन। सीधे डायरेक्टली ज़्यादा टाइम नेशनल पार्क है हमारे पास कौन सा, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क।
ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है हमारा डिस्ट्रिक्ट, ये कुल्लू का ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क का एरिया है सारा ही। तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क के आसपास में देखिए रिवर जो है वो वहाँ पे भी कंट्रीब्यूट कर रही है। वहाँ की चाहे आपकी फ्लोरा हो चाहे फौना हो, जैसे वेस्टर्न ट्रैगोपन, उसके बाद स्नो लेपर्ड है, ये सारा मतलब वहाँ की इकोसिस्टम को ये रिवर जो है वो कंट्रीब्यूट करती है और उससे बायोडाइवर्सिटीज़ में भी बहुत सा इम्पैक्ट है, बहुत सा कंट्रीब्यूशन है इस रिवर का। उसके बाद थ्रेट देखेंगे इस रिवर से क्या थ्रेट है। थ्रेट ऑब्वियसली रिवर का थ्रेट तो क्या होगा, लेकिन हमारी तरफ से क्या थ्रेट जो रिवर को दिए जा रहे हैं। और बाद में फिर ट्रेजेडीज़ हुई थी, जैसे मैंने बताया था जून 2014-15 की बात है ये, जब स्कूल कॉलेज पे ट्रिप जो आया था स्टूडेंट्स का, उनको रिवर ब्यास है ना जी पानी छोड़ दिया लारजी डैम से एकदम से, और इन लोगों की जान चली गई उसमें। रिसेंट फ्लड जो हैं कुल्लू में, इसको तो हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। मंडी में जो हमारे पास जितना भी ना फ्लड्स आते हैं, जैसे 2022 में पिछली बार जो आपका पार्वती वैली है वो तो बहुत ही डिस्टर्ब एरिया, मतलब पार्वती वैली का, इसके बारे में ना डाउन टू अर्थ एक मैगजीन है, इन्होंने अब रिपोर्ट दी थी अपनी कि इन्होंने कहा था कि पार्वती जो ग्लेशियर है वो बहुत ही फास्ट मेल्ट कर रहा है, अपनी नॉर्मल जितनी उसको मेल्ट करना चाहिए उसे बहुत अधिक फास्ट वो मेल्ट कर रहा है। तो कंसर्निंग है यार ये भी, है ना जी। तो उसके बाद ग्लोबल वार्मिंग का डायरेक्ट इम्पैक्ट है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये सब हो रहा है और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है सब एंथ्रोपोजेनिक है, मतलब ह्यूमन के द्वारा बनाया गया है ये, है ना जी। ग्लोबल वार्मिंग पहले थी नहीं, अभी human warm human warming human के कारण जो है वो कंट्रीब्यूशन है ग्लोबल वार्मिंग। उसके बाद इलीगल देखिए, इलीगल एंड अनसाइंटिफिक माइनिंग, ये तो मैंने अभी बहुत बार देखा है। बहुत सी रिवर्स के अलॉन्ग आपने देखा होगा शाम को कुछ ट्रैक्टर जाएंगे और ऐसी वीडियोस भी आती रहती हैं कि जो रिवर है उसके बीच में ट्रैक्टर ले जाके फंसा हुआ है और वहाँ से वो पानी पानी मतलब सॉरी वो निकाल रहे हैं, मतलब वहाँ से ना माइनिंग कर रहे हैं। तो इलीगल अनसाइंटिफिक माइनिंग जो है वो भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब कर रही है रिवर के इकोसिस्टम को। उसके बाद हमारे पास अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, देखिए अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, इस ब्यास की बात करें तो ब्यास के आसपास देखिए कौन कौन से एरिया हैं आपके, टाउन की बात करूँगा मैं खाली ना, जो कि आपके मेजर मेजर टाउन है जो रिवर के अलोंग है, उनसे देखेंगे हम कि किस तरह से इम्पैक्ट एक्चुअल में है।
चलिए इसका कोर्स ड्रॉ कर लेते हैं हल्का सा। देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या है, मनाली, कुल्लू, ठीक है जी, मनाली, कुल्लू, आपका मंडी, क्या है सारे एरिया क्या है। मनाली कुल्लू तो टूरिस्ट हब है और शहर बनते जा रहे हैं यहाँ पे। तो अगर अनप्लान्ड वे से हम इनको शहरों को बसाएंगे तो क्या होगा, क्या होगा। यहाँ पे देखिए अभी रिसेंट ना एग्जांपल है आपका, मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ था। पालमपुर का नाम सुना होगा आपने, तो पालमपुर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो है उनको रिसेंटली अभी, पहले तो ये समझिए कि पालमपुर जो है आपका, यहाँ जैसे पालमपुर है तो पालमपुर के ना साथ में एक जो है वो रिवर आती है, आपने सुना, मैंने बताया भी था आपको कौन सी रिवर है पालमपुर के आसपास से, क्या रिवर नाम क्या है उसका, क्या नाम है, न्यूगल। ये आपकी रख लो, ये न्यूगल है ना, ये आपकी न्यूगल न्यूगल है। तो पालमपुर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने क्या किया, सबसे पहले हुआ ये कि ये लोग एक गाड़ी देखी है, वो क्या कर रही थी, वो कर रही थी जी कचरा डंप। मोल और मोल खड्ड थी और भीरल खड्ड, ये सारी कहाँ पे है, पालमपुर में ही है खड्डे दोनों ही। तो लोकल लोगों ने देख लिया तो उन्होंने रोक दिया उसको, इसकी वीडियोस काफ़ी वायरल हुई। अभी ये तो बहुत पुरानी बात है, 2019 का केस है ये। तो उसके बाद अभी रिसेंट क्या हुआ कि आपका हाई कोर्ट है ना जी, उसके संज्ञान में भी केस है, उन्होंने खुद से एक्शन लिया था इसके खिलाफ। तो हुआ ये कि एक लोकल एनजीओ है धौलाधार सेवा समिति करके, पालमपुर का, ये मेरे को भी नहीं एग्जैक्टली आइडिया, कांगड़ा में ये कहीं। तो उन्होंने एक मेमोरेंडम फाइल किया इनके अगेंस्ट, पालमपुर एमसी के म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के खिलाफ। इन्होंने कहा कि यार ये जो आप डंप कर रहे हैं ना पानी, प-, प-, जो न्यूगल खड्ड के आसपास आप गार्बेज डंप कर रहे हैं, तो ये बंद कर दीजिए। तो इसको फिर इसको मतलब न्यूज़ में भी छापा गया। तो ये हाई कोर्ट के संज्ञान में आया और जस्टिस रामाचंद्र राव जी की अध्यक्षता में जो पीठ थी, उन्होंने ये लोकल वहाँ पे ना डिस्ट्रिक्ट जो हमारे पास डायरेक्ट किया किनको, डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी को उन्होंने कहा कि आप जा कर के इसको चेक करें कि एक्चुअल में है क्या, मतलब इसको ना आप चेक करें खुद से जा कर के। ये केस था कि ये मतलब इस तरह से अनप्लान्ड सिटीज़ हमने नहीं बनानी है, क्योंकि ये नहीं है कि कचरा यहाँ से उठाया शहर का कचरा और इसमें डाल दिया, अब इसकी कंटेमिनेशन होगी, ठीक है, यहाँ पे डाल दिया आपने कचरा, पानी तो नीचे भी जाएगा ना, ये यहाँ पे भी तो लोग रहते हैं इस एरिया में, तो मान लीजिए ये पानी तो ये भी यूज़ करते हैं इरिगेशन पर्पज़ के लिए यूज़ करें, इसमें आपने इरिगेशन के लिए तो आपकी फसलों पे इम्पैक्ट होगा, खाओगे आप तो फाइनली आपके पास डायरेक्ट कोई कंज्यूम करता है पानी को, तो सोचिए।
कितनी बीमारियाँ मतलब उससे बढ़ेंगी। तो और इससे ये है कि रिसेंटली फिर यहीं पे पालमपुर का ये धर्मशाला, ये सारे अर्बनाइज एरिया हैं। तो क्या हुआ कि अर्बन एरिया हो रहे हैं, माइग्रेंट लेबर आए जी, तो उन्होंने अपनी क्या झुग्गी बनाते हैं वो, तो क्या किया उन्होंने, उन्होंने क्या किया कि जो अपना टॉयलेट थे ना जी, उनको उन्होंने क्या कर दिया, ओपन टॉयलेट बना लिए। जितना भी मतलब उनका जो भी टॉयलेट से जितना भी गंद निकलता वो सारा कहाँ से उन्होंने रिवर्स में डालना स्टार्ट कर दिया। इससे भी क्या होगा, आपके कंटेमिनेट होंगी रिवर्स, फाइनली किसमें जाएँगे, इसमें इको, इसमें यार मछली भी होती है, यहाँ पे हमने क्या कर रहे हैं हम, ठीक है जी। लोगों को फ़र्क पड़ेगा, जो जल के अंदर जीव हैं उनको फ़र्क पड़ेगा, डायरेक्टली कहीं ना इम्पैक्ट हो रहा है इससे। और वैसे ही अगर यहाँ पे तो बहुत से मतलब होटल्स और टोटली ये तो टूरिस्ट हब है यहाँ ये एरिया, कुल्लू मनाली धर्मशाला वगैरह। इसके आसपास के नालों के हालात देखना आपने, कूड़ा इतना पड़ा होता है कि जो होटल हैं वो भी साथ में ही, अगर इसके अलॉन्ग कोई होटल बना है तो वो कचरा सारा ही इसके अलॉन्ग ही फेंक देंगे, यहीं पे फेंक फेंका हुआ कचरा। तो ऐसा ना करें, या फिर एनक्रोचमेंट कर लेंगे। अब इसमें ये होता है कि हाइड्रो पावर मतलब डैम बना के पानी रोक लिया, बहुत से सालों से बारिश नहीं होती, कम बारिश हुई या बारिश ना हो तो क्या होगा, रिवर को अपना कोर्स थोड़ी भूल गया, उसको तो याद है ना उसने कहाँ से फ्लो करना है। अब मान लीजिए यहाँ पे आपने डैम बना दिया, ठीक है जी, पानी तो यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से भी आ रहा है, तो ये सारा पानी एक बार बारिश तेज़ होगी और लोगों ने क्या कर लिया हुआ कि पानी सूख गया, उन्होंने देखा कि अब पानी आ नहीं रहा, तो चलिए जी घर बना लेते हैं इसके आसपास। अब जब भारी बरसात होगी तो क्या हुआ, चले गए साथ में, घरों के नुकसान, जल पूरा मतलब इस तरह से भी इम्पैक्ट है। सारे क्या है, नेग्लिजेंस है, ह्यूमन इम्पैक्ट है, एंथ्रोपोजेनिक है, है ना जी। और उसके साथ साथ हमने ये कवर कर लिया। अब देखिए कंक्लूज़न क्या लिखेंगे आप, ऐसे ही करेंगे कंक्लूज कि जो भी अगर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं हम एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, देखिए डाइवर्स इकोसिस्टम को सपोर्ट तो कर रही है ये रिवर, ठीक है जी। अब इसकी ट्रिब्यूटरीज़ का फ्लो भी बहुत ज़्यादा है, इसमें फाइनली इसमें हो रही है, उसमें स्टेट की प्रॉस्पेरिटी हो रही है, मतलब स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी आ रही है, state natural beauty of course natural beauty, Beas के लॉन्ग तो आप देख ही सकते हैं, नेचुरल ब्यूटी हम मनाली है, कुल्लू है, सारे है ना। उसके बाद वो इसी रिवर की देन है एक्चुअल में, है ना जी। और इस रिवर का बहुत सा क्रूशियल रोल है ना, सस्टे अगर इसको सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं हुई और इसको कंजर्व नहीं किया तो इसके हार्मफुल इफेक्ट भी है। तो यही है कि इसको सस्टेनेबली इसको यूज़ करें और ये थोड़ा सा ये ध्यान दें, मतलब ना जो हम मैंने कहा कि अर्बनाइजेशन हो रही है आपकी, उसको थोड़ा प्लान वे से करें, हाइड्रो इलेक्ट्रिकल जनरेशन उसको प्लान वे से करें। खैर इसको तो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, वीडियो बहुत लंबी होगी। और यही था मेरा बोलना कि आपको अगर इसके बारे में कुछ भी मतलब समझ नहीं आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, उसको और डिटेल में देखेंगे। और मैंने ना यहाँ पे अगर आपको स्क्रीनशॉट क्या लोगे वैसे तो आप यहाँ पे तो मिट गया सारा, यहाँ पे मैंने मेंशन किया हुआ था सारी रिवर ना, लेफ्ट बैंक है, राइट बैंक है। अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख रहे हैं तो मैं ऐसा करूँगा कि मैं इसकी पीडीएफ जो अपना Telegram channel है उसमें शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके वहाँ से पढ़ सकते हैं। ये आपको मेरी तरफ से रिवॉर्ड रहा क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है। तो अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है, थैंक यू सो मच। आपकी अटेंशन स्पैन बहुत ज़्यादा है और अब शायद आपको ये रिवर जो है अच्छे समझ आ गई होगी। अगर आ गई है तो मेरे को एक बार कमेंट में ज़रूर बता देना और इसकी मैं पीडीएफ आपको वहाँ शेयर कर दूँगा। Thank you so much for watching.